नमस्कार दोस्तों, हाजिर हैं आपके सामने हम एक और वीडियो लेकर के। जी हाँ, बिल्कुल आपको बहुप्रतीक्षित हरियाणा पंचायत चुनाव और उनसे जुड़ी हुई हर खबर हर हरियाणा वासी के लिए एक बहुत बड़ा मुद्दा होती है, एक बहुत बड़ा इंतज़ार का सबब होती है। और इसी की कड़ी में हम आज आपको बता रहे हैं कि हरियाणा में पंचायत चुनावों को से जुड़ी हुई जो याचिकाएं पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में लगी हुई हैं, उनको लेकर के आज खंडपीठ ने क्या नोटिस जारी किया है। ये देखिए, आपके सामने ऑफिशियल लेटर है जो हरियाणा हाई कोर्ट की खंडपीठ ने जारी किया है याचिकाकर्ताओं के लिए। इसमें आप पूरी डिटेल चेक कर सकते हैं, पूरा का पूरा मैटर जो है वो इसमें एक्सप्लेन के साथ दिया हुआ है और उसका कितना समय याचिकाकर्ताओं को दिया गया है इसके बारे में हम आपको डिटेल से इस बारे में बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना न भूलें। तो शुरू करते हैं आज के नोटिस के बारे में। पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने हरियाणा में पंचायत चुनाव को लेकर दायर याचिकाओं पर आज हाई कोर्ट ने सुनवाई टाल दी है और अब हाई कोर्ट ने 11 अक्टूबर को अगली सुनवाई के दौरान इससे जुड़ी हुई जानकारियां इकट्ठा करने के बाद कोई फैसला सुनाने की तरफ रुख अख्तियार किया है। आज हरियाणा सरकार की तरफ से कहा गया कि वह चुनाव करवाने के लिए तैयार है और हाईकोर्ट इसके लिए उन्हें इजाज़त दे दें, लेकिन हाईकोर्ट ने सरकार की इस अर्जी पर याचिकाकर्ताओं को अपना पक्ष रखने के लिए 11 अक्टूबर तक का समय निर्धारित किया है। हरियाणा सरकार ने हाईकोर्ट में जवाब दायर करते हुए कहा था कि 23 फरवरी को ही पंचायतों का कार्यकाल खत्म हो चुका है। पंचायती राज एक्ट के दूसरे संशोधन के कुछ प्रावधानों को चुनौती देते हुए हाई कोर्ट में 13 याचिकाएं दायर की गई हैं। पहले कोरोना के कहर के चलते सरकार ने यह चुनाव नहीं कराने की बात कही थी, लेकिन अब सरकार को ये हालात बेहतर हो चुके हुए दिखाई देते हैं। इसके बावजूद सरकार चुनाव को लेकर कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। सरकार का ये कहना है कि वो इन चुनावों को दो फेस में करवा सकती है। पहले फेस में ग्राम पंचायत और दूसरे फेस में पंचायत समिति और जिला परिषद के चुनाव कराए जाने का प्रस्ताव सरकार की ओर से हाई कोर्ट में पेश किया गया, लेकिन लिहाजा हाई कोर्ट अब इन चुनावों को कराने की इजाज़त हाई कोर्ट से हरियाणा सरकार ने मांगी है। जस्टिस जसवंत सिंह एवं जस्टिस संत प्रकाश की खंडपीठ ने सरकार की इस अर्जी पर याचिकाकर्ताओं को नोटिस भी जारी कर दिया है, जिसमें खंडपीठ ने याचिकाकर्ताओं को 11 अक्टूबर तक का समय दिया है और कहा है कि अगर आपको इससे जुड़ी हुई किसी भी तरह की कोई आपत्ति है तो आप अपना जवाब 11 अक्टूबर तक कोर्ट में जमा करवाएं और उसके बाद हम आपके जवाब को देखते हुए और आपके जो विचार होंगे उनको देखते हुए हम हरियाणा सरकार को इजाज़त दें या ना दें, इस पर विचार करेंगे। तो ये थी पूरी खबर जिसमें हरियाणा और पंजाब की हाई कोर्ट ने सरकार के नोटिस के जवाब में, रिक्वेस्ट के जवाब में याचिकाकर्ताओं को एक नोटिस और एक समय निर्धारित कर दिया है कि आप अपने लिए जो भी आपके वजह हैं या जो भी आप इसके अगेंस्ट में जो भी बात आप कहना चाहते हैं, वो आप अपनी 11 अक्टूबर तक को आप जमा करवाएँ और ये लेटर भी खंडपीठ ने जारी कर दिया है याचिकाकर्ताओं को। इसी के साथ साथ यह लेटर उन सभी केसेस के लिए भी संलग्न करवा दिया गया है जो हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई जितनी भी याचिकाएं हाई कोर्ट में लगी हुई हैं, उन सभी में इनका एक इस नोटिस का एक लेटर डलवा दिया गया है। तो इसी उम्मीद के साथ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अंत में हरियाणा के पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई सारी खबरें पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और 11 अक्टूबर का टाइम जो कोर्ट को कोर्ट ने दिया है, जो हाई कोर्ट ने नोटिस जारी किया है, उसकी कॉपी आप ऑफिशियल लेटर हम वीडियो में आपको दिखा रहे हैं, आप ये भी देख सकते हैं जो हरियाणा हाई कोर्ट ने लेटर याचिकाकर्ताओं के लिए जारी किया है। इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही।